जैश के आतंकी मॉड्यूल का पर्दाफाश, श्रीनगर पुलिस सुरक्षा बलों का संयुक्त ऑपरेशन, गिरफ्तार हुए आतंकवादियों के चार मददगार, भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद। JAMMU KASHMIR से आर्टिकल 370 हटने के बाद पहली बार आम चुनाव हो रहे हैं। ऐसे में सुरक्षा के लिहाज से राज्य की पाँचों लोकसभा सीटों के उम्मीदवारों को खास सुरक्षा दी जाएगी। JAMMU KASHMIR में आतंकी हमलों को और अन्य खतरों को देखते हुए लोकसभा चुनाव के सभी पक्ष उम्मीदवार चुनावी प्रक्रिया पूरी होने तक सुरक्षा घेरे में रहेंगे और हर उम्मीदवारों की सुरक्षा के लिए करीब 20 जवान तैनात होंगे। पाकिस्तानी गोलीबारी में भी नहीं रुकेगा मतदान। JAMMU KASHMIR में जोर शोर से चल रही है चुनाव की तैयारी। कश्मीर के अधिकांश इलाकों में संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया है। चुनाव आयोग की तैयारी ऐसी है कि किसी भी परिस्थिति में मतदान नहीं रुकेगा। होली को ध्यान में रखते हुए एसएसपी ट्रैफिक जम्मू ने एक एडवाइजरी जारी की है, जिसमें उन्होंने होली पर वाहन चालकों को हिदायतें जारी की हैं। एसएसपी ट्रैफिक की ओर से जारी एडवाइजरी में कहा गया कि इस दिन शराब पीकर गाड़ी ना चलाए और न ही बिना हेलमेट दोपहिया वाहन चलाए। श्रीनगर में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जनता के लिए खुला। Indira Gandhi memorial tulip garden में सैलानियों के लिए खास इंतजाम। JAMMU KASHMIR की तवी नदी में बहे दो बच्चे, बच्चों को बचाने के लिए मां ने नदी में छलांग लगा दी। हादसे में एक बेटा और एक मां की मौत, मां की हुई मौत। JAMMU KASHMIR में अगले 24 घंटों के दौरान बारिश और बर्फबारी के आसार। ऊपरी इलाकों में बर्फबारी होने की संभावना, तो वहीं निचले इलाकों में बारिश हो सकती है। जानकारी के मुताबिक मुगल रोड इस माह अंत तक खुल जा खुल सकता है।